इस वीडियो में जो हम ललीगा का मैच कवर करने वाले हैं वो रहेगा Levante vs Sevilla के बीच। मैच का वेन्यू होगा लेवेंटे, किक ऑफ होगा रात में 10:30 पीएम पे। तो दोस्तों बात करें सविया की, ये ललीगा की one of the best team में काउंट होती है। इनका मैच है लेवेंटे से, जो कि एक बॉटम टेबल की टीम है। लेकिन जैसा मैंने आपको कल ग्रेनेडा के बारे में बताया था ना, जो एटलेटिको मैड्रिड और ग्रेनेडा ग्रेनेडा का मैच हुआ था, उसमें मैंने आपको कहा था कि ग्रेनेडा हमेशा ही बड़े क्लब्स के अगेंस्ट अच्छा परफॉर्मेंस पुट इन करती है। सेम वही चीज़ मैं लेवेंटे के लिए भी कहूँगा, क्योंकि मैंने लेवेंटे को भी मैक्सिमम टाइम देखा है कि ये जो बड़े क्लब के अगेंस्ट मैचेस होते हैं उसमें ये अच्छा करते हैं, मतलब जो बड़े क्लब्स होते हैं उनके लिए थोड़ा मैच टफ कर देते हैं। तो बात करें इस सीजन पॉइंट्स टेबल की, तो अभी सविया फोर्थ पोजीशन में है, थर्टी टू में अपने सोलह मैचेस जीती है, बारह ड्रॉज हैं, चार लॉसेज हैं, फोर्टी सिक्स गोल स्कोर किया, बट सिर्फ ट्वेंटी फाइव गोल ही उन्होंने कंसीड कर दिया और सिक्सटी उनके पॉइंट है। तो जो डिफेंस है सविया का वो बेस्ट इन लीग है, सबसे कम गोल्स इन्होंने अभी तक कंसीड किए हैं। बट अभी जो लास्ट कुछ मैचेस हुए ना, उसमें सविया ने थोड़े बहुत गोल्स जरूर कंसीड किए हैं। बात करें यहाँ पे लेवेंटे की, ये अभी प्रॉपर रिलीगेशन जोन में नाइनटीन पोजीशन में, थर्टी टू में सिर्फ पाँच मैचेस जीती है, दस ड्रॉज हैं, सत्रह लॉसेस हैं। गोल स्कोरिंग में ठीक ठाक किया इन्होंने, थर्टी नाइन स्कोर किया, बट सिक्सटी टू गोल्स कंसीड कर दिए हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा है। वहीं Levante के लिए मैच क्यों इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि इनको बॉटम थ्री से अगर ऊपर निकलना है, यानी कि रिलीगेशन जोन से ऊपर जाना है, तो ये मैच उनके लिए इंपॉर्टेंट होगा। और सविया के लिए इसलिए इंपॉर्टेंट होगा अगर उनको टॉप फोर के अंदर फिनिश करना है, क्योंकि अगर यहाँ से वो पॉइंट्स ड्रॉप करेंगे, बेतिस हो गई, सोसियादाद हो गई, ये टीम्स उसका फायदा उठा के उनको टॉप फोर की रेस से बाहर कर सकती है। तो मैच दोनों ही क्लब्स के लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है। बात करें रिसेंट फॉर्म की, वैसे तो मैंने आपको बताया था कि सविया का डिफेंस बेस्ट इन लीग है, लेकिन लास्ट कुछ मैचेस में सविया ने अच्छा फुटबॉल नहीं खेला है, काफ़ी इन्होंने गोल्स भी लीक किए हैं। लास्ट तीन मैचेस आप देखेंगे, वन नील से बारसा के अगेंस्ट लॉस है, फोर टू से ग्रेनेडा के अगेंस्ट विक्ट्री है। ऑल्दो इस मैच में सविया ने गोल्स अच्छे मारे, लेकिन दो गोल कंसीड भी कर दिए। और पिछला मैच जो कि बहुत अच्छा खेले थे, पहला हाफ रियल मैड्रिड के अगेंस्ट दो गोल की लीड ले ली थी, लेकिन फिर दूसरे हाफ में इन्होंने गोल कंसीड करके थ्री टू से मैच गंवा दिया। तो जो अभी रिसेंट फॉर्म है सविया की उतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। वहीं Levante की जो रिसेंट फॉर्म है वो मैं काफ़ी अच्छी कहूँगा, क्योंकि एक बॉटम नाइनटीन टेबल की टीम अगर विलारियाल जैसे क्लब को टू नील से हरा रही है और बारसा के अगेंस्ट अच्छी फाइट पुट इन करके थ्री टू से हार रही है, तो इसको अच्छा कहा जाएगा। और पिछले मैच में तो इन्होंने फोर वन से Levante ने ग्रेनेडा को भी हराया है। तो लास्ट तीन मैचेस में Levante ने आठ गोल स्कोर कर दिए हैं, यानी कि अभी जो रिसेंट गोल स्कोरिंग फॉर्म है वो Levante की बहुत ज़्यादा अच्छी चल रही है। इस सीजन इन दोनों क्लब्स के बीच एक मैच हुआ, फाइव थ्री रही थी स्कोर लाइन। ऐसा कुछ मे भी हो सकता है आज भी आपको देखने को मिले, या एक लो स्कोरिंग विक्ट्री होगी सविया की, या मे भी आपको ऐसा हार्ड फॉट विक्ट्री सविया की हो सकती है थ्री टू टू वन टाइप की। फिलहाल इस मैच में टोरेस, मीर, कार्लोस, मुनीर अल हदादी और फर्नांडो ने स्कोर किया था और यहाँ मोरालेस के दो गोल थे और मेलेरो ने एक गोल स्कोर किया था। वैसे देखा जाए लॉजिकली इस मैच में सविया एक क्लियर कट फेवरेट टीम होने वाली है, लेकिन यहाँ पे लेवेंटे पूरी तरह से कोशिश करेगी कि वो जो बॉटम थ्री पोजीशन है उससे ऊपर निकले, तो मैच उनके लिए भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे वो श्योरली सविया को कड़ी टक्कर दे सकती है, बट फिलहाल के लिए स्मॉल लीग में तो हम सविया को ही बैक करके अपनी टीम बनाने वाले हैं। तो अभी प्रोबेबल लाइनअप पे हम आते हैं। उससे पहले एक चीज़ कहना चाहूँगा, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं। उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। 4300 के आसपास सब सारा चैनल आपको मिल जाएगा। तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स या टॉप पिन comment में जाइए, Telegram Channel से जरूर से जरूर ज्वाइन हो जाइए। अब हम आते हैं प्रोबेबल लाइनअप पे। पहले बात करते हैं सविया की। तो मेरे अकॉर्डिंग ये फेवरेट्स होंगे, मैं इनके ज़्यादा प्लेयर पिक करूंगा स्मॉल लीग में। तो सविया के लिए फर्नांडो रेकिक और एंथोनी मार्शल बाहर हैं और आइवन रेकेटिच भी इस मैच में डाउटफुल होने वाले हैं। I think शायद रेकेटिच स्टार्ट नहीं करेंगे। तो इनकी इलेवन देखते हैं। बोनो इनके गोलकीपर होंगे, चार इनके डिफेंडर होंगे, Jesus Navas, Jules Kounde, Diego Carlos और अकुनिया। अगर किसी एक टीम को क्लीन शीट के लिए बैक करना होगा मैं सविया को करूंगा। ऑल दो लास्ट तीन चार मैचेस से इन्होंने बहुत गोल्स लीक कर दिए हैं, लेकिन ओवरऑल जो इनका डिफेंस है मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था वो बेस्ट इन लीग है, सबसे बेस्ट डिफेंस है इनका ललीगा में। तो क्लीन शीट का ज़्यादा चांस इन्हीं का है। अभी मैं इनके ही मैक्सिमम डिफेंडर पिक करूंगा, यानी कि मैं इन चार में मिनिमम तीन तो श्योरली पिक करने वाला हूँ। आप चार के चार भी पिक कर सकते हैं, हो सकता है मैं भी चार के चार पिक कर लूँ। अगर मेरे को कोई टॉप थ्री चूज करने है मेरी चॉइस रहेंगे नेवेस, अकुनिया एंड कुंडे। अगर मेरे को फोर्थ भी ऐड करना हो मैं डियागो कार्लोस को ऐड कर लूंगा। इवन अकुनिया और नेवेस तो बहुत अटकेंगे, खासतौर पे अकुनिया, इनको आप स्मॉल लीग में भी वाइस कैप्टनसी दे सकते हैं। इंजरी से भी कम कर रहे हैं, लेफ्ट बैक पोजीशन से कभी भी गोल असिस्ट कर सकते हैं। नेवेस के पास भी अच्छा असिस्ट पोटेंशियल है और जो ये कुंडे और कार्लोस है ये दोनों हेडर्स में बहुत ज़्यादा सॉलिड है और डिफेंसिव वाइज भी सॉलिड है। बट एक ना एक को तो ड्रॉप करना ही पड़ेगा, वो मेरी चॉइस कार्लोस होगी अगर आपको तीन ही डिफेंडर पिक करने हैं। वैसे हो सकता है मैं चार के चार पिक कर लूँ। डिलेनी और जॉर्डन दोनों डिफेंसिव मिडफील्ड में खेलेंगे, अभी के लिए दोनों को इग्नोर करना हो। अगर किसी एक के साथ जाना हो मेरी चॉइस जॉर्डन रहेंगे, अच्छे टैकलिंग इंटरसेप्शन करते हैं और इनके पास असिस्ट पोटेंशियल भी है। बट अभी मैं थोड़े यहाँ पे अटैकिंग प्लेयर्स पे फोकस करने वाला हूँ। अलेक्जेंड्रो पापो गोमेज बहुत ज़्यादा क्वालिटी है प्लेयर के अंदर, पहले अटलांटा में खेलता था, अब सविया में खेल रहा है, पाँच गोल एक असिस्ट कर चुका है। बट प्रॉब्लम क्या है ना, कभी कभी इनको मैनेजर 45 मिनट में ही निकाल देते हैं, जैसा लास्ट मैच में हुआ था, और कभी कभी 60 मिनट में, मतलब मैक्सिमम टाइम ये फुल मैच नहीं खेलते, लेकिन ये केपेबल है गोल असिस्ट करने में। अभी यहाँ पे बहुत ज़्यादा अच्छे ऑप्शंस भी नहीं थे मेरे पास, तो मैं यहाँ पे पापू गोमेज यानी कि अलेक्जेंड्रो गोमेज के साथ गया हूँ। बट मे बी आप चाहे तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं, इनके प्लेस में समवन लाइक जॉन जॉर्डन आप अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। फॉरवर्ड में हिसुस कोरोना और ओकम्पेस दो वाइट प्लेयर्स दोनों मस्ट पिक रहेंगे। खासतौर पे ओकम्पेस तो लास्ट दो सीजन से इस टीम का बेस्ट प्लेयर था, इस सीजन उतना अच्छा नहीं किया, स्टिल इन्होंने पाँच गोल एक असिस्ट नहीं छः गोल दो असिस्ट किए हैं और ओकम्पेस डिफेंसिव वर्क भी करता है।
और आज रेकटिच शायद 11 में नहीं होंगे, तो इसके भी चांसेस है कि जो पेनल्टी होगी वो कैंपस ले, क्योंकि लास्ट सीजन तक यही लेते थे, तो कैंपस यहाँ पे मस्ट पिक रहेंगे। आई थिंक एक top captain vice captaincy option भी रहेंगे इस मैच में। कोरोना इनकी न्यू साइनिंग है, जब से आया इस बंदे ने भी अच्छा परफॉर्मेंस पुट इन किया है, तो मैं अभी के लिए इनके साथ भी जा रहा हूँ और ये भी डिफेंसिव वर्क कंट्रीब्यूट करता है। अब ये जो नंबर नाइन स्लॉट है, यहाँ पे इन दोनों में कोई एक खेलेगा, या तो राफा मीर खेलेगा या यूसुफ एन नसेरी खेलेगा। अलग अलग स्पेनिश वेबसाइट्स अलग अलग बोल है, कोई बोली नसेरी खेलेगा, कोई बोली मीर खेलेगा, क्योंकि क्या है ना, अभी सविया ने दो तीन दिन पहले मैच खेला, अभी ये मिड वीक में खेलना है, फिर इनको वीकेंड में खेलना है, तो थोड़ा हेक्टिक शेड्यूल है, इस वजह से ऐसा भी हो सकता है इन जैसे सिक्सटी मिनट नसेरी खेले, थर्टी मिनट मीर खेले, दोनों के मिनट्स आधे आधे बांट दिया जाए। अगर इन दोनों में मीर खेलता है हंड्रेड परसेंट में पिक करूंगा, नौ गोल मार चुका है ये सीजन, सविया का टॉप स्कोरर है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहा है। लेकिन एन नसेरी जो पिछले सीजन इतने गोल्स मारे थे, इस सीजन इस बंदे ने बिल्कुल अच्छा नहीं किया, अभी दो या तीन ही गोल सिर्फ स्कोर किए हैं। अगर मैं आपको दिखाऊँ, तीन गोल एक असिस्ट है और ये विदाउट गोल असिस्ट उतने पॉइंट भी नहीं देगा। तो यहाँ पे ये चीज़ मैं देखूंगा, अगर नसेरी खेलता है शायद मैं ड्रॉप कर लूँ, अगर मीर खेलता है फिर मैं श्योरली पिक करने वाला हूँ। अभी के लिए मैं एज्यूम कर रहा हूँ नसेरी स्टार्ट करेगा, तो अभी के लिए मैं ड्रॉप कर रहा हूँ। बट ऐसा नहीं है नसेरी भी गोल असिस्ट नहीं करता, लास्ट सीजन इन्होंने बहुत गोल्स मारे, आपको पॉइंट लेना है, आप यूसुफ एन नसेरी को अपनी टीम में कंसीडर कर सकते हैं। और ये भी हो सकता है ना, लास्ट टाइम जब रेकटिच ने पेनल्टी नहीं दी थी, नसेरी ने ली थी, तो कुछ चांसेस है ओकेम्पोस नसेरी में कोई एक पेनल्टी ले ले, बट मेरे को अगर चूज करना हो आई थिंक ओकेम्पोस ही लेंगे। तो ये सविया की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी। फिलहाल ये इनके सीजन के स्टेट हैं ला लीगा के, आप चाहे तो स्टेट्स का स्क्रीनशॉट क्लिक कर सकते हैं। अपोनेंट की बात करने से पहले फिर रिमाइंड दिला दूं, इस मैच की फाइनल स्मॉल लीग टीम और सभी फुटबॉल मैचेस हम Telegram Channel में कवर करते हैं, उसका लिंक या तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा या आपको मिलेगा टॉप पिन comment में, वहां से जुड़ के आप मेरे Telegram Channel से ज्वाइन कर सकते हैं। फोर्टी थ्री हंड्रेड के आसपास सबसे वाला चैनल आपको मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं लेवेंटे की। डिफ्रूटोस, कंपाना, मुस्ताफी, रोजर और कैकेरस बाहर हैं, इनकी इलेवन देखते हैं। कार्डेनास इनके गोलकीपर इंपॉर्टेंट होंगे, अभी मैं इनके साथ जाऊंगा क्योंकि मैं एज्यूम कर रहा हूँ सविया ज़्यादा अटैक करेगी, तो ये अच्छे खासे सेविंग पॉइंट्स हमें दे सकते हैं। फाइव इन द बैक में खेलते हैं मिरामोन, पियर, वेजो, डुआटे और सन, इनके पांच डिफेंडर होंगे। मिरामोन आपको मिडफील्ड सेक्शन में मिलेंगे, अभी मैं इग्नोर कर रहा हूँ, वहाँ पे मुझे इनसे अच्छे ऑप्शंस मिल रहे हैं। और मिडफील्ड सेक्शन में लिस्टेड होने से इनका जो क्लीन शीट पोटेंशियल है वो भी कम हो जाता है, तो अभी मैं इनके साथ नहीं जा रहा हूँ। और ये जो चारों डिफेंडर हैं ना बहुत इनकंसिस्टेंट है, मैंने आपको इनका स्टार्टिंग में बताया था जो डिफेंस है वो one of the worst in league है, तो मैं अभी के लिए इनका एक भी डिफेंडर रिकमेंड नहीं करूंगा। स्टिल मेरे को किसी के साथ जाना हो, वे जो अच्छे हैं डिफेंसिव वाइज, मे बी मैं इनको चूज कर लूँ, बट अभी मैं एक के साथ भी नहीं जा रहा हूँ। मिडफील्ड में आपको पपेलू नाम का प्लेयर मिलेगा, आई थिंक इनका नाम कुछ और है, मैं एक मिनट दिखाता हूँ आपको। हाँ, इनका नाम आपको जे गर्सिया करके मिलेगा फैंटेसी प्लेटफॉर्म में, वैसे इनको पपेलू बोलते हैं। इस बंदे को मैं श्योरली पिक करूंगा, डिफेंसिव वाइज इस टीम का बेस्ट प्लेयर है, मतलब बहुत टैकल्स इंटरसेप्शन करता है, तो मैं पेपेलू के साथ जाऊंगा। रजो रडोजा भी ठीक ठाक है, डिफेंसिव वर्क कर सकता है, बट अभी के लिए सबको पिक करना पॉसिबल नहीं है। मैं पेपेलू के अलावा मेलेरो के साथ भी जाऊंगा, अटैकिंग वाइज ये प्लेयर अच्छा है।
चार गोल दो असिस्ट कर चुका है। और ये जो बारसा वाला मैच हुआ था ना इनका, उस मैच में क्या हुआ था, दो या तीन पेनल्टी मिली थी लेवेंटे को। पहली पेनल्टी मोरालेस ने ली थी, तो हम ये मान रहे हैं कि मोरालेस इनका मेन चॉइस पेनल्टी टेकर है क्योंकि लास्ट मैच में उन्होंने ली थी। लेकिन जो सेकंड पेनल्टी हुई थी ना वो रॉजर मार्टी ने मिस की थी। उसके बाद उनको थर्ड पेनल्टी मिली थी, उस टाइम में मोरालेस भी फील्ड में थे, लेकिन वो पेनल्टी मलेरो ने ली थी। तो इसका मतलब यह है मलेरो मोरालेस के बाद इनके सेकंड चॉइस पेनल्टी टेकर हैं। तो क्या भरोसा मोरालेस किसी वजह से पेनल्टी ना ले या सब्सिट्यूट हो जाए तो मलेरो पेनल्टीज में भी हो सकते हैं, इस वजह से भी ये इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। और गोल असिस्ट तो ये कर ही रहे हैं, थोड़ा बहुत डिफेंसिव वर्क भी करते हैं। तो अभी के लिए मैं पेपेलू के अलॉन्ग साइड मलेरो के साथ भी जा रहा हूँ। डैनी गोमेज प्लेयर ठीक ठाक है, बट बहुत इनकंसिस्टेंट है, तो अभी के लिए मैं पिक नहीं कर रहा हूँ। जिस मैच में गोल असिस्ट नहीं आया उस मैच में अच्छे पॉइंट नहीं देता। अभी मैं मोरालेस के साथ जाऊंगा, ग्यारह गोल के साथ इनके टॉप स्कोरर तीन असिस्ट हैं और लास्ट दो तीन मैचेस में इसने बहुत ज़्यादा गोल्स स्कोर किया है, तो मैं यहाँ पे मोरालेस को भी पिक कर रहा हूँ क्योंकि सेविया के डिफेंस ने भी लास्ट दो तीन मैचेस से गोल्स कंसीड किए हैं, तो मेरे को उनके डिफेंस में भी उतना ज़्यादा अभी करेंटली भरोसा नहीं है। इवन अगर कोई एक ड्रॉ के लिए जा रहा है, कोई बहुत बड़ा रिस्क टेकर है फोर मेंबर में, वो लेवेंटे विक्ट्री के लिए जा रहा है, मे भी आप मोरालेस को कैप्टन वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। तो ये लेवेंटे की प्रोबेबल इलेवन थी, लगभग सभी चीज़ें मैंने यहाँ से भी आपको डिटेल में एक्सप्लेन कर दी और ये इनके सीजन के ललीगा के स्टेट हैं। अभी जो मेरी प्रिडिक्शन है, मैं एक नैरो या तो वन नील सेविया विक्ट्री के साथ जा रहा हूँ, या मुझे लग रहा है एक सेविया थ्री टू की फाइट्स के साथ जीत सकती है, जिसमें लेवेंटे भी इनके अगेंस्ट अच्छा करके अच्छे गोल स्कोर कर सकती है। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम है गोलकीपर लेवेंटे के लिए। अभी मैंने चारों डिफेंडर सेविया के लिए लिए। अगर क्लीन शीट नहीं भी आती ना तब भी इनके डिफेंस में इतनी क्वालिटी की है, किसी भी मिडफील्डर से अच्छे पॉइंट दे सकते हैं। मिडफील्ड में मैंने ओकैम्पोस लिए, हिसुस कोरोना लिए और अलेजेंड्रो पापू गोमेज लिए। अगर यहाँ पे मीर खेल गए ना, फिलहाल मैंने जूम कर रहा हूँ, अननेसेसरी खेलेंगे, मैंने पिक नहीं किया। अगर राफा मीर खेल गए तो आप या तो पापू गोमेज के प्लेस में राफा मीर पिक कर सकते हैं, या आप डियागो कार्लोस के प्लेस में मिडफील्ड में राफा मीर पिक कर सकते हैं। यहाँ मैंने पेपेलू लिया जिनका नाम जो गर्सिया है, मलेरो है और मोरालेस है। फिलहाल अगर ये इलेवन होती है तो कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए I think Ocampos best option है। डिफेंस में अकूनिया और हिसूस नेवस है। हाँ, अगर मीर खेलते हैं वो एक टॉप ऑप्शन होंगे। अगर सरप्राइजिंगली रेकेटिच को स्टार्ट मिलता है फिर तो बेस्ट ऑप्शन रहेंगे कैप्टन वाइस कैप्टनसी के लिए। अगर आप एक three two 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 one one type की ड्रॉ की टीम के साथ जा रहे हैं, आप मे बी ओकैम्पोस मोरालेस ये कॉम्बिनेशन भी कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हैं। तो फिलहाल ये मेरी डेमो ऑफ टीम थी। जो भी मेरी अपडेटेड फाइनल टीम होगी लाइनअप आने के बाद मैं Telegram Channel में पोस्ट करूंगा, लिंक है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, ज्वाइन कर लीजिए।